हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको अपनी इस वीडियो में दिल्ली शहर के बारे में बताने जा रहे हैं। दिल्ली शहर लोगों को आकर्षित कर देने वाला शहर है। यहाँ पर हर तरीके के टूरिस्ट प्लेसेस या शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस देखने को मिल जाएंगे। मंदिर, मॉल्स, जू, पुराने राजाओं के बनाए गए महल, किले सब आपको दिल्ली नगरी में देखने को मिल जाएंगे। हम अपनी इस वीडियो में दिल्ली शहर के कुछ प्लेसेस के बारे में बताने जा रहे हैं, लेकिन यह सिर्फ कुछ ही जगहें हैं। बाकी जगहों को जानने के लिए आप हमारी इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हम आपको अपनी अगली वीडियो में दिल्ली शहर के बाकी जगहों के बारे में आसानी से बता सकें। जानिए इन जगहों के बारे में। नंबर एक पर है लाल किला। दिल्ली ही नहीं पूरे भारत की शान लाल किला अपनी शान शौकत के लिए पूरी दुनिया में विख्यात है। लाल किले का निर्माण 1648 में हुआ था। लाल किले को लाल पत्थर से बनाया गया है, इसलिए इसे लाल किला कहा जाता है। इसकी सुंदरता देखने लायक है। इसका आर्किटेक्ट स्टाइल बहुत ही अनोखा है। लाल किले का गार्डन, महल, दीवारें सब कुछ बहुत सोच समझकर बनाए गए हैं। यहाँ पर विभिन्न विभिन्न संस्कृति देखने को मिल जाएंगी। लाल किले की दरवाजे, मुख्य दरवाजा, दर्शक हॉल सब अपने आप में अनोखा है। अगर आप दिल्ली आए तो लाल किला देखना ना भूलें। नंबर दूसरा, Chandni Chowk. दिल्ली में आप Chandni Chowk बहुत ही फेमस जगह है। Chandni Chowk की मार्केट काफी फेमस है। यह मार्केट सबसे बिजी मार्केट है। यहाँ पर अनेक तरह के मसाले, dry fruits, silver jewellery, essential oils, stationery, cosmetics और भी अन्य तरीके के सामान मिल जाएंगे। यह बेस्ट क्लॉथ मार्केट है। Chandni Chowk में पराठे वाली गली बहुत ही फेमस है। सर्दी में यहाँ दौलत की चाट से लजीज और कुछ भी नहीं है। यह मार्केट खरीदारी के लिए सबसे उपयुक्त स्थान है। इस मार्केट में आपको पैदल घूमना पड़ेगा, यहाँ गाड़ियां नहीं चलती। नंबर तीन पर है Jantar Mantar. Jantar Mantar का निर्माण 1724 में जयपुर के राजा जयसिंह द्वितीय ने दिल्ली में करवाया था। यह एक खगोलीय वेधशाला है। यहाँ पर बड़े-बड़े उपकरणों से गणना की जाती है। यह एक हैरान कर देने वाली जगह है। इसे जिस राजा ने बनवाया था वह खुद भी एक गणितज्ञ है। Jantar Mantar एक खगोलीय वेधशाला का नाम है, जिसका अर्थ है गणना के उपकरण। इसके बीच में एक विशाल सम्राट यंत्र लगा हुआ है। आपको दिल्ली में Jantar Mantar में निम्न उपकरण देखने को मिल जाएंगे: सम्राट यंत्र, जयप्रकाश यंत्र, राम यंत्र, नियति चक्र, मित्र यंत्र। यह सुबह 10 बजे से शाम के 6 बजे तक खुलता है। Jantar Mantar कनॉट पैलेस के पास स्थित है।
नंबर फोर्थ में मैं आपको बताना चाहूंगी India Gate के बारे में। दिल्ली आए और India Gate नहीं देखा तो क्या देखा। यह स्थान राष्ट्रपति भवन से लगभग दो तीन किलोमीटर दूर औपचारिक मुख्य मार्ग राजपथ के पूर्वी छोर पर है। India Gate बहुत ही सुंदर जगह है और यह एक युद्ध स्मारक भी है। दिल्ली के लोग या टूरिस्ट प्लेस लोग शाम को यहाँ पर प्रतिदिन India Gate देखने के लिए आते हैं और इसके आसपास की सुंदरता, सुंदर नज़ारों जैसे फवारों, लाइट्स का लुत्फ उठाते हैं। दिल्ली की यह सबसे खूबसूरत जगह है। नंबर पांच पर है Lotus Temple. Lotus Temple का निर्माण 1986 में पूरा हुआ था। यह अपने फूल के आकार के कारण प्रसिद्ध है। इस टेम्पल की इमारत में साइज खड़ी मार्बल की पंखुड़ियां बनी हुई हैं, जिसे तीन और नौ के आकार में बनाया गया है। इसके प्रवेश हॉल के नौ दरवाजे हैं जो लगभग 40 मीटर के हैं और इस टेम्पल में 2400 लोग सब एक साथ आ सकते हैं। इस मंदिर की सुंदरता को शब्दों में बताया नहीं जा सकता। यह मंदिर नेहरू पैलेस के समीप स्थित है। इस मंदिर में कोई भी मूर्ति नहीं है। यह मंदिर शांति का प्रतीक है। उसके बाद आता है Delhi Zoo. दिल्ली का जू बहुत ही फेमस जू है। यह चिड़ियाघर पुराने किले के पास स्थित है। यह बच्चों का पसंदीदा पिकनिक प्लेस है। यहाँ पर 130 प्रजाति के लगभग साढ़े तेरह सौ अलग अलग जानवर हैं। यह जानवर बहुत ही खूबसूरत है। इस तरह के जानवर आपको और कहीं देखने को नहीं मिलेंगे। इस चिड़ियाघर यह चिड़ियाघर बहुत बड़े ही इलाके में फैला हुआ है। नंबर सेवन पर है Select City Walk. Select City Walk एक शॉपिंग सेंटर है जो Saket district central Saket New Delhi में स्थित है। यहाँ पर 180 से भी ज्यादा स्टोर्स हैं। भारत के प्रसिद्ध ब्रांड्स और विदेशी ब्रांड्स के हर कपड़े यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। कॉस्मेटिक्स के भी हर ब्रांडेड प्रोडक्ट्स यहाँ पर मिल जाएंगे। यहाँ पर मल्टी कैसीनो फूड कोर्ट्स, यहाँ पर फास्ट फूड्स और कैफेज भी हैं। यहाँ पर पीवीआर सिनेमा, मल्टीप्लेक्स भी हैं। Select City Walk दिल्ली के प्रसिद्ध मॉल्स में से एक है।
नंबर आठ पे मैं आपको बताना चाहूंगी हुमायूं के मकबरे के बारे में। यह मकबरा मुगल शासक हुमायूं का मकबरा है। इस मकबरे को हुमायूं के बेटे ने मान्यता प्रदान की थी। यह किला दिल्ली के निजामुद्दीन ईस्ट में स्थित है। इस मकबरे के अंदर बहुत ही छोटे छोटे स्मारक बने हुए हैं। किले के अंदर बहुत ही सुंदर सुंदर स्मृति चिन्ह हैं, सुंदर शामियाने हैं और दीवारों पर बहुत ही सुंदर सुंदर कलाकृतियां की गई हैं। नंबर नौ पे मैं आपको बताना चाहूंगी Akshar Dham Temple के बारे में। Akshar Dham Temple New Delhi में स्थित है। यह एक बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है। इसे गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में भी शामिल किया गया है। यह मंदिर स्वामी नारायण मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। यह मंदिर यमुना के तट पर बना हुआ है। यह मंदिर वास्तुशास्त्र के अनुसार ही बना हुआ है। इस मंदिर में अभिषेक मंडप, वाटर शो, थीम गार्डन और तीन प्रदर्शनी सहजानंद दर्शन, नीलकंठ दर्शन और संस्कृति दर्शन है। शाम के समय का फाउंटेन वाटर शो आपको मंत्रमुग्ध कर देगा। दिल्ली में आने वाले 80 प्रतिशत लोग इस मंदिर को पसंद करते हैं। तो अगर आप दिल्ली आए तो इस मंदिर को देखना ना भूलें। नंबर 10 पे मैं आपको बताना चाहूंगी Iskcon Temple के बारे में। Iskcon Temple के बाहर एक बहुत बड़ा सा पार्क है। यह मंदिर भगवान कृष्ण के नाम की वजह से फेमस है। इस मंदिर में कृष्ण भजन गाए जाते हैं। यहाँ कृष्ण भजनों पर लोग नाचते कूदते नजर आएंगे। Iskcon Temple नेहरू पैलेस के पास स्थित है। Iskcon Temple के भजन आपको मंत्रमुग्ध कर देंगे। नंबर 11 पर मैं आपको बताना चाहूंगी National Museum दिल्ली के बारे में। नई दिल्ली का राष्ट्रीय संग्रहालय देश के सबसे बड़े संग्रहालयों में से एक है। इस संग्रहालय में कई प्रकार की रोचक चीजें प्रदर्शित की गई हैं। इस म्यूजियम में प्राचीन काल से लेकर आधुनिक युग तक की विभिन्न प्रकार की कलाओं को प्रदर्शित किया गया है। यह म्यूजियम जन, जनपथ मार्ग पर मौलाना आजाद मार्ग के चौराहे के निकट स्थित है। यहाँ पर बहुत ही सुंदर सुंदर कलाकृतियां बनी हुई हैं।
नंबर बारह पर मैं आपको बताना चाहूंगी Lodhi Garden. यहाँ पर बहुत ही सुंदर सुंदर फूलों के बगीचे हैं। अंत में मैं आप सबसे यही कहना चाहूंगी, यह दिल्ली की कुछ ही जगहों के बारे में मैंने आपको बताया है। दिल्ली की और रोचक जगहों के बारे में जानने के लिए हमारे इस वीडियो का सब्सक्राइब करें ताकि हम अपनी अगली वीडियो में आपको दिल्ली शहर के बारे में और जानकारी प्रदान कर सकें।